हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेकेंड मई से लेकर एट्थ मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं और इस बारी भी सारे ही साइंस की रीडिंग्स एक ही वीडियो में हैं। जैसे पहले aries के लिए अलग वीडियो होता था, taurus के लिए अलग वीडियो होता था, तो इस बारी अगेन सब साइंस की रीडिंग्स एक ही वीडियो में होंगी और आपने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। आपने सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, जो भी आपका साइन है उसके सामने टाइम स्टैम्प होगा, आप टाइम स्टैम्प पे क्लिक करेंगे, आपकी रीडिंग आ जाएगी। और देखिए सब कुछ पहले जैसा रहेगा, कंटेंट, कार्ड्स, अगेन सारी की सारी रीडिंग ही पहले जैसी होगी, सिर्फ सारे साइंस की रीडिंग्स एक ही वीडियो में है, क्योंकि मैं बहुत सारे नए वीडियोस आप लोगों के लिए लाना चाहती हूँ। पिक अ कार्ड रीडिंग, बहुत कुछ स्पिरिचुअलिटी में सीखा है, खुद के भी लाइफ के बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं, सब कुछ आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन पे बताएं कि आपका इस चीज़ को लेकर क्या व्यू पॉइंट है। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of wands reverse and retreat. और देखिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड टैरो में कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेने की बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इन जनरल या फिर किसी स्पेसिफिक चीज़ को लेकर या तो आप ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक रह रहे हैं, या फिर ये एंथुजियाज्म, ये एक्साइटमेंट ही किसी लेवल पे लो रह रहा है और उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप नहीं ले पा रहे हैं जिस तरीके से आप चाहते हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए रिट्रीट का कार्ड भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है।
ये कार्ड कहता है कि अगेन इन जनरल या फिर किसी स्पेसिफिक चीज़ से आप किसी लेवल पे विड्रॉ कर रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि एक लेटिंग गो वाली भी एनर्जीज़ हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो ये लेटिंग गो वाली एनर्जी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकती हैं। कुछ लोगों के लिए कोई आइडिया हो सकता है, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए जॉब हो सकती है, टीम हो सकती है, प्रोजेक्ट हो सकता है। अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप लेट गो करना चाह रहे हैं या फिर लेट गो कर रहे हैं और बहुत एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रहते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी aries कि टाइम टू टाइम पॉज लेना, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जब हम ऐसा करते हैं तो कहीं हम अपनी चेकिंग कर पाते हैं कि क्या हमारे एक्शंस हमारे गोल्स के साथ अलाइन हैं या नहीं हैं। यानी कि ऐसा तो नहीं है कि हम चाह कुछ और रहे हैं लेकिन हम कर कुछ और रहे हैं। लेकिन देखिए जब हम टू मच ही इंट्रोस्पेक्टिव वाली एनर्जीज़ में चले जाते हैं तो कहीं हम अपने गोल, अपने मकसद से भी डिविएट हो जाते हैं। तो देखिए इसी चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। अगेन देखिए पॉज लें, चीज़ों को समझें, अपनी चेकिंग करें, लेकिन इसी चीज़ को आप ओवरडू ना कर दें। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं nine of pentacles reverse and the attraction of opposites. और देखिए अट्रैक्शन ऑफ ऑपोजिट्स का कार्ड किसी चीज़ को बहुत चाहने की, किसी चीज़ को बहुत डिज़ायर करने की बात करता है। और फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये चाहत, ये डिज़ायर सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें हो सकती हैं, यानी कि घर, गाड़ी, ज्वेलरी या फिर कोई भी अगेन मटेरियलिस्टिक चीज़ है। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है। फिर से मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन, बहुत ज़बरदस्त एक चाहत आप महसूस कर रहे हैं, इतनी ज़्यादा कि आप किसी और चीज़ पे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं। थोड़ी सी ऑब्सेसिव पॉजिटिव एनर्जीज भी कुछ लोगों के लिए रह सकती हैं। और देखिए जब भी, भी हम किसी चीज़ को लेकर ऑब्सेसिव हो जाते हैं तभी कहीं एक परेशानी भी अपने लिए हम लेकर आते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी aries कि किसी भी चीज़ के लिए डिज़ायर रखना बहुत नॉर्मल है, क्योंकि देखिए हम इस दुनिया में रहते हैं, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, तो डिज़ायर अगेन होना नॉर्मल है। लेकिन जब हम इस डिज़ायर को अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, जहाँ पे हम किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पाते हैं, किसी और चीज़ के बारे में सोच नहीं पाते हैं, आउटकम से बहुत अटैच होते हैं, तो हम बहुत एक परेशानी अपने लिए लेकर आते हैं। तो इसी चीज़ की चेकिंग करके इसको ओवरकम करना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को डील तो करना चाह रहे हैं, अपनी इमोशंस, अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करके आगे बढ़ना तो चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर पा रहे हैं। आप हर चीज़ को इंडिपेंडेंटली ही डील करना चाह रहे हैं, किसी के ऊपर भी अपनी किसी चीज़ के लिए अगेन डिपेंड नहीं करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा भी आप नहीं कर पा रहे हैं। और इसीलिए देखिए हो सकता है कि आप किसी लेवल पे परेशान भी इस वीक हों। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि आप जो भी अपनी डिज़ायर को मैनिफेस्ट करने के लिए कर सकते हैं वो आप ज़रूर करें, लेकिन आप आउटकम से बहुत ज़्यादा अटैच ना हों और इन्हीं एनर्जीज़ को अपने ऊपर हावी ना होने दें। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए कार्ड है नॉर्थ नोड, और ये कार्ड कहता है step out of your comfort zone. तो देखिए इस कार्ड के हिसाब से आप कुछ चीज़ों के लेकर एक विजन क्रिएट कर रहे हैं, कुछ डिज़ायर्स हैं आपकी, लेकिन उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव मिसिंग दिख रहे हैं। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स में हमने कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ देखी हैं। और देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए मेन रीज़न यही है aries कि आप अपने कंफर्ट जोन को नहीं छोड़ पा रहे हैं। और देखिए जब तक आप अपने कंफर्ट जोन को नहीं छोड़ेंगे तब तक you know जो आप चाह रहे हैं उसको आप अचीव भी नहीं कर पाएंगे। फर्स्ट स्टेप थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जब भी हम फर्स्ट स्टेप ले लेते हैं, अपने कंफर्ट जोन को छोड़ देते हैं, उसके बाद खुद ब खुद रास्ते बनते हैं और खुद ब खुद हम अपनी मंजिल तक पहुंच ही जाते हैं। तो देखिए इस वीक अगेन अपने कंफर्ट जोन को आप ज़रूर छोड़ें aries, अगर आप अपने गोल, अपने मकसद को पाना चाहते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन एंड ब्लू कलर आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे वेडनेसडे एंड सैटरडे। तो ये था aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए taurus आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of wands and the gentle. तो देखिए ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्री एनर्जीज़ की बात करते हैं, जहां नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत एक एक्टिव एनर्जीज़ की बात करता है, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट की बात करता है, अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है। वहीं जेंटल का कार्ड बहुत आराम आराम से, बहुत धीमे धीमे चीज़ों को डील करने की बात करता है। और देखिए इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो हो सकता है सरफेस लेवल पे आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा एक अगेन मैं कहूँगी जोश रह रहा है और आपको मन ही मन इस चीज़ का एहसास है कि आपको थोड़ा सा अपनी स्पीड को स्लो करना चाहिए। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Taurus तो इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस इस वीक आप ज़रूर रखें, क्योंकि देखिए जब भी, भी नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आपने जोश में होश नहीं खोना है। एंड देखिए ओवरऑल के लिए देखें तो ये कार्ड्स कहते हैं कि किसी तरीके के चेंजेस या तो आ रहे हैं या फिर आप लाना चाह रहे हैं, और ये चेंजेस भी सबके लिए डिफ़र करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ लोगों के लिए चेंज ऑफ लोकेशन, कुछ लोगों के लिए चेंज ऑफ जॉब, कुछ लोगों के लिए काम करने के तरीके में चेंजेस, या फिर से मैं कहूँगी किसी भी तरीके के चेंजेस इस वीक अगेन या तो आ रहे हैं या फिर आप लाना चाह रहे हैं। और एक मूवमेंट, एक शिफ्ट भी आती हुई दिख रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप स्टक महसूस कर रहे थे तो इस वीक उसी में से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर निकल रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि इस वीक या तो आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल पे हो, फिर से मैं कहूँगी जेंटल का कार्ड कहता है कि आपने बहुत ही सॉफ्टली चीज़ों को डील करना है, आपने बहुत एग्रेसिव किसी भी चीज़ को लेकर नहीं होना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of swords and darkening of the light. और देखिए डार्कनिंग ऑफ द लाइट का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत पॉजिटिव हो रहे थे, बहुत you know hopeful हो रहे थे, तो इस वीक उसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल भी एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। आप कहीं उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक इरिटेशन, बहुत एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आपके लव्ड वंस के साथ आपका कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रह सकता है। आप थोड़े से डिफेंसिव भी हो रहे हैं एंड इन द प्रोसेस आपकी काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज भी रह रही हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Taurus तो इसी चीज़ को चेक करके ज़रूर करेक्ट करें। और देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Taurus, जो भी हो आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में ज़रूर रहें और आप उम्मीद ना खोएं, क्योंकि देखिए उम्मीद ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करती है। जब हम इस उम्मीद को खो देते हैं तो फिर बहुत मायूस हम हो जाते हैं, लाइफ भी बहुत मीनिंगलेस लगने लगती है और हमारा गोल अगर मुमकिन भी हो तो भी हम उसे अचीव नहीं कर पाते हैं। तो देखिए इसी चीज़ का अगेन आप ख्याल रखें।
अपना कम्युनिकेशन देखिए अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ ठीक ठाक रखें, क्योंकि हो सकता है कि थोड़े से आर्ग्यूमेंट्स भी इसी वजह से आप लोगों के लिए रहें। और कैसे आप मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें उस पर भी ज़रूर फोकस करें। कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में इस वीक आप ना लें, और अगर आपको लेना पड़े तो किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से ज़रूर आप बात कर लें। और देखिए पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड किसी चीज़ को लेकर बहुत एक क्यूरियोसिटी भी रखने की बात करता है, बहुत एक जानकारी भी हासिल करने की बात करता है। तो कुछ लोगों की लिटरली ऐसी भी एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पे आप किसी चीज़ को स्पाई कर रहे हैं, यानी कि एक जासूसी भी आप किसी लेवल पे करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि ये चीज़ सब Taurus पे एप्लीकेबल ना हो, लेकिन कुछ Taurus की ऐसी एनर्जीज दिख रही हैं जहाँ पे अगेन आप थोड़ी सी जासूसी कर रहे हैं या फिर ओवरऑल बहुत क्यूरियस किसी चीज़ को जानने के लिए रह रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन Libra का कार्ड है और ये कार्ड कहता है न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है, जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं इस वीक आप उनको let go करें और नए तरीके से नई बिगनिंग अपनी लाइफ में करें जो आपकी लाइफ में एक रोमांस लेकर आए, एक एंजॉयमेंट, एक फ़न, मज़ा मस्ती लेकर आए। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से डीप ग्रीन या फिर डीप ब्लू कलर्स आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of cups and following. और देखिए फॉलोइंग का कार्ड कहता है कि या तो इस वीक आप किसी इंसान से, किसी चीज़ से बहुत इम्प्रेस हो रहे हैं और उसी को ही अपना रोल मॉडल बना के उसी चीज़ को, उसी इंसान को फॉलो कर रहे हैं, या फिर लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, आप लोगों के रोल मॉडल बन रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड आप एक विजन क्रिएट कर रहे हैं या फिर इन्हीं चीज़ों को लेकर आप इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं। तो देखिए चाहे आप फॉलो कर रहे हैं या लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, एक दो चीज़ों का ख्याल जेमिनीज रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों को फॉलो कर रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप ब्लाइंडली किसी को भी ना फॉलो करें। कितनी बारी होता है ना, जो सामने वाले ने कह दिया हम बिना सोचे समझे वैसे करने लगते हैं।
तो फिर से देखिए, किसी को रोल मॉडल बनाने में कोई इशू नहीं है, लेकिन जब हम अपना माइंड नहीं यूज़ करते हैं साथ ही साथ, तो फिर हम परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। देखिए, सामने वाले के लिए आप लॉयल रहें, लेकिन इतना ज़्यादा भी उनके साथ लॉयल ना हो जाएं कि आप खुद के साथ ही डिसलॉयल होएं। तो देखिए, हर चीज़ में एक थिन लाइन होती है, एक बैलेंस होता है और इसी बैलेंस को आप ज़रूर मेंटेन करें। और अगर लोग आपको फॉलो कर रहे हैं, लोग आपको अपना रोल मॉडल बना रहे हैं, तो देखिए आपके ऊपर बहुत एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि आप क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं। थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप ट्रू सेंस में लोगों को लीड कर रहे हैं, आपकी तरफ से जाने अनजाने कोई ऐसी चीज़ ना हो जिसकी वजह से लोग मिसलीड हों। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of cups and completion. तो देखिए, कंप्लीशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी चीज़ को लेकर एक विक्ट्री हासिल करने की बात करता है, कहीं सक्सेस की बात करता है, बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये ब्यूटीफुल एनर्जी सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिफर करेंगी। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत टाइम से कोई चीज़ आप चाह रहे थे, आपको मिल नहीं रही थी और कहीं इस वीक आपको लग रहा है कि फाइनली आपने इस चीज़ को अटेन किया, फाइनली अब ये चीज़ आपको मिल जाएगी। और उसी से ही रिलेटेड देखिए, डीपर लेवल पे एक खुशी है, एक हैप्पीनेस है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि फिर भी आप उन्हीं चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या फिर जिनमें कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं। तो देखिए जेमिनीज, कोई भी इस दुनिया में इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई इशू, कोई मसला ना हो। ज़िंदगी है ही अच्छे और बुरे का कॉम्बिनेशन, और जब हम अपनी लाइफ की अच्छी चीज़ों पे फोकस करते हैं तो हम अच्छा फील करते हैं और फिर अच्छी एनर्जीज़, अच्छी चीज़ें यूनिवर्स से अट्रैक्ट करते हैं। और जब हम उन चीज़ों पे फोकस करते हैं जो ठीक नहीं हैं, जो हमारे हिसाब से नहीं चल रही हैं, तब कहीं हम देखिए गलत एनर्जीज़ में वाइब्रेट करते हैं और फिर और ज़्यादा गलत चीज़ें यूनिवर्स से भी अट्रैक्ट करते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी दिख रहा है जहाँ पे आप you know again जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं उन पे फोकस कर रहे हैं। तो इस चीज़ को आप चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए कंप्लीशन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि कोई चीज़ कंप्लीट हुई है, कोई चीज़ फाइनली आपको मिल रही है या फिर आपको लग रहा है कि मिल सकती है, फिर भी अगर आप you know उन्हीं चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जिनमें कुछ इश्यूज़ हैं, तो फिर देखिए आप अपने साथ ही बहुत गलत कर रहे हैं। और इस चीज़ को अगेन चेक करके करेक्ट करना इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है न्यू मून एक्लिप्स और ये कार्ड कहता है एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज। देखिए कुछ चेंजेस इस वीक रह सकते हैं और हो सकता है जेमिनीज की इन चेंजेस को आप नहीं एक्सेप्ट कर पा रहे हैं या फिर इन चेंजेस के हिसाब से आप अपने आप को नहीं मोल्ड कर पा रहे हैं। और यहाँ पे ये कार्ड आपको यही कह रहा है कि जितनी जल्दी आप इन चेंजेस को एक्सेप्ट कर लेंगे उतनी ही जल्दी आप अपनी लाइफ को भी आसान कर देंगे। क्योंकि देखिए जब हम किसी भी चीज़ को रेजिस्ट करते हैं तभी बहुत हमारी ताकत लगती है और अगर हम उस चीज़ को देखिए रेजिस्ट करके चेंज कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर हमें पता है कि हम कुछ कर ही नहीं सकते हैं और फिर भी हम रेजिस्ट करते जा रहे हैं तो फिर हम अपना ही नुकसान करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी इस चीज़ का आप ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्राउन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of swords and obstacles. और देखिए ये कार्ड्स इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी लेवल पे किसी तरीके के इश्यूज, मसले रहने की बात करता है। और देखिए ये मसले बहुत ही अनएक्सपेक्टेड से रहते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे आपने सोचा ही नहीं था कि भाई ये भी अगेन प्रॉब्लम हो सकती है, ये भी मसला रह सकता है। और शायद इसीलिए एक फ्रस्ट्रेशन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि भाई ये तो आप डिज़र्व नहीं करते थे, ये आपके साथ फेयर नहीं हो रहा है, या फिर किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस आपके साथ रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो ये अनफेयर एनर्जीज भी सबके लिए डिफर कर सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप पाना चाह रहे हैं उसी के लिए कहीं सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस उतनी फेवरेबल नहीं हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई स्पेसिफिक इंसान या फिर ओवरऑल ही जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं उनकी इंटेंशंस इतनी ठीक नहीं हैं, वो मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, या फिर उनकी तरफ से उतनी सपोर्टिव एनर्जीज नहीं हैं। और देखिए जो भी हो कैंसेरियंस, मैं आपको यही कहूँगी कि सबसे पहली बात ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े इश्यूज़ नहीं होते हैं, छोटे-मोटे इश्यूज़ होते हैं। और देखिए दूसरी बात, जो भी इश्यूज़, जो भी मसले होते हैं वो हमें तभी तक परेशान कर पाते हैं जब हम कमज़ोर होते हैं, जब हम वीक होते हैं। जब हम स्ट्रांग हो जाते हैं तो कोई भी चीज़ बियॉन्ड द पॉइंट हमें परेशान नहीं कर पाती है।
और वैसे भी देखिए, कोई भी इस दुनिया में इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई इश्यू ना हो, चाहे वो जितना ही रईस हो, जितना ही अमीर हो या फिर कितना ही बड़ा इंसान हो। देखिए, सेलिब्रिटीज़ होते हैं, उनकी लाइफ में भी मसले होते हैं। पीछे कितना हमने सुना था, शाहरुख खान अपने बेटे को लेकर कितना परेशान थे। देखिए, कहने का मतलब ये है, ज़िंदगी का नाम ही है खट्टा और मीठा। जब मीठा आता है तो हम खुश हो जाते हैं, जब थोड़ा सा भी खट्टा आता है तो हम परेशान होते हैं। और ऐसा ही हमने नहीं करना है, हमने अगेन अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाना है कि जो भी इश्यूज़ हैं वो इतने छोटे हो जाएं कि वो हमें बिल्कुल भी इफ़ेक्ट ना कर पाएँ। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the sun reverse and before completion. और देखिए, सन का कार्ड कहीं बहुत एक हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की भी बात करता है। लेकिन इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं, यानी कि एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, लेकिन फिर भी पूरी तरीके से आप खुश नहीं रह पा रहे हैं, चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए, इसके लिए अगेन सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे, लेकिन यहाँ पे बिफोर कंप्लीशन का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ या तो आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं या फिर कोई चीज़ कंप्लीट हो रही है और उसी को ही लेकर एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, आपके मन में बहुत सारे डाउट आ रहे हैं, आप उतना फेथ नहीं लोगों पे, चीज़ों पे कर पा रहे हैं। और देखिए, इसी वजह से या अदरवाइज़ भी हो सकता है कि आपके लव्ड वंस के साथ आपके व्यूज़ ना मैच करें और कहीं you know उनके साथ किसी लेवल पे आर्ग्यूमेंट्स भी हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ कैंसेरियंस, तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि खाम खा ही you know arguments में आप ना पड़ें, खाम खा ही आप परेशान ना हों, क्योंकि देखिए एक हैप्पी एनर्जीज तो दिख रही हैं, लेकिन डाउट और फियर की वजह से या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है, आप चीज़ों को नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। आप एक फ्रेश बिगनिंग किसी भी पर्सनल लाइफ के एरिया में करना चाह रहे हैं या फिर हो रही है लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि उसको आप नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है वॉइड ऑफ कोर्स मून, और ये कार्ड कहता है nothing will come out of this situation. तो देखिए, बहुत ही क्लियर इस कार्ड का मैसेज है, जो भी करंटली आपकी लाइफ में चल रहा है, पॉजिटिव या नेगेटिव, उसमें से कुछ भी कॉन्क्रीट, कुछ भी रियल नहीं निकल कर आएगा।
और देखिए आपके लिए हमने देखा चार में से तीन कार्ड्स नेगेटिव हैं, तो जाहिर सी बात है आप एक नेगेटिव एनर्जी में हैं या फिर चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं और आप किसी लेवल पे परेशान हो रहे हैं। और गाइडेंस का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि आप खाम खा चीज़ों में ना उलझें, खाम खा अपना टाइम एनर्जी इन्हीं चीज़ों पे ना लगाएं, क्योंकि देखिए जो भी इश्यूज़, जो भी मसले इस वीक रह रहे हैं उसमें से कुछ भी नहीं निकल के आने वाला है। ये सभी चीज़ें थोड़े टाइम बाद अपने आप ही गायब हो जाएंगी। तो देखिए फिर से आप लोगों के लिए सजेशन है, जिन चीज़ों पे फोकस करके आप एक बेटर एनर्जीज अपनी लाइफ में ला सकते हैं आप उन्हीं पे ही फोकस करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट एंड टर्कोइज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of wands reverse and the clinging. और देखिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड टैरो में कहीं एंथुजियाज्म की बात करता है, एक्साइटमेंट की बात करता है, बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली अपने गोल, अपने मकसद को लेकर एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेने की बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली किसी चीज़ को लेकर ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ये एंथुजियाज्म, ये एक्साइटमेंट लो रह रहा है। और देखिए यहाँ पे सबके लिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नाइट ऑफ वॉन्ड्स के नीचे क्लिंगिंग का कार्ड कहता है कि कोई विश, कोई डिज़ायर है, कोई चाह है जिसको आप बहुत ज़्यादा ही क्लिंग कर रहे हैं, इतना ज़्यादा इस पे फोकस कर रहे हैं कि आप बाकी किसी भी चीज़ को एंजॉय ही नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है आपको और चाहिए, और, और, और। और देखिए जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तब कहीं हम एक परेशानी भी अपनी लाइफ में लेकर आते हैं। क्योंकि देखिए क्लिंगिंग के कार्ड को अगर मुझे आपको एक्सप्लेन करना हो तो शमा परवाने की कहानी बहुत अच्छे से इस कार्ड को एक्सप्लेन करती है। जैसे कि ठंडी काली अंधेरी रात में जब शमा जलती है, यानी कि मोमबत्ती जलती है, तो वो शमा उस अंधेरे में एक रोशनी की तरह होती है और कहीं देखिए उस ठंड में एक वार्मथ भी दे रही होती है। और ऐसे में परवाना जो कि अगेन ठंडी काली रात में परेशान हो रहा होता है, जैसे ही शमा को देखता है बहुत ज़बरदस्त एक अट्रैक्शन होती है, बहुत एक पैशनेट एनर्जीज़ में अपने आप को पाता है और इसी शमा के पास आता है। जैसे ही ये परवाना शमा के बहुत नज़दीक आता है, जल जाता है, मर जाता है। देखिए ऐसी ही हमारी डिज़ायर्स होती हैं। जब हम इनको अपने माइंड में बहुत बड़ा बना लेते हैं, बहुत ज़्यादा ही इन पे फोकस करते हैं, या मैं कह सकती हूँ इनको लेके ऑब्सेसिव हो जाते हैं और बहुत ही इनको you know और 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 पाने की कोशिश करते हैं, तब हम भी कहीं किसी भी चीज़ को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। और इसी परवाने की तरह कहीं देखिए फिर उन्हीं डिज़ायर्स के नीचे हम अपना दम भी दे देते हैं। तो देखिए यहाँ पे इस कार्ड का मतलब यही है कि जो भी डिज़ायर आपकी है आप ज़रूर उसको रखें, उसी से ही रिलेटेड आप you know realistic concrete measures भी लें, लेकिन इस डिज़ायर को आप इतना बड़ा अपने माइंड में ना बना दें कि आप किसी और चीज़ पे फोकस ही ना कर पाएँ, जो अच्छी चीज़ें हैं आप उनको एंजॉय ही ना कर पाएँ। और अगर ऐसा आप भी लियोज़ इस वीक पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं wheel of fortune reverse and receptive. और देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, चेंजेस की भी बात करता है, स्पीड की भी बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए इश्यूज, ये मसले डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि सिंपली आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं और आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि you know आप एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस चाह रहे हैं, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं बढ़ पा रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं। नटशल में देखिए हो सकता है कि कुछ चेंजेस या तो आप लाना चाह रहे हैं, नहीं आ पा रहे हैं, या फिर आ रहे हैं तो उनके साथ आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए रिसेप्टिव का कार्ड कहता है कि आप बियॉन्ड द पॉइंट परेशान नहीं हो रहे हैं, आप जिस भी गॉड को मानते हैं उन पे फेथ रख रहे हैं, सरेंडर मोड में जो भी सिचुएशन है, जो भी सर्कमस्टांसेस हैं उनको एक्सेप्ट करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ही पेशेंटली हर चीज़ को आप हैंडल करना चाह रहे हैं या फिर you know कर रहे हैं। और देखिए जो लियोज़ ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए गाइडेंस है कि आपने बिल्कुल भी इम्पल्सिव नहीं होना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, आपने सब्र के साथ ही हर चीज़ों को डील करना है।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन gemini का कार्ड है और ये कार्ड कहता है the answers you need are coming. तो बहुत सारे सवाल अगर आपके माइंड में चल रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल रहे हैं और यही चीज़ अगर किसी भी लेवल पे आपको परेशान कर रही है तो गाइडेंस का कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि जो भी सवाल आपको परेशान कर रहे हैं या फिर माइंड में चल रहे हैं उनके जवाब आपको इस वीक या फिर बहुत ही जल्दी मिलने वाले हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर या फिर मैं कहूँगी ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Virgos आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of pentacles reverse and gathering together. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक किसी भी चीज़ को पीछे या फिर अभी आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, बहुत ज़्यादा क्लिंग कर रहे थे, उसी चीज़ को कहीं you know आप let go करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए अपनी सेविंग्स हो सकती हैं, अगेन जिसको आप बहुत क्लिंग कर रहे थे, बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, और इस वीक उन्हीं सेविंग्स से या तो आप खर्चा कर रहे हैं या फिर कहीं और इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, कोई टीम हो सकती है, कोई जगह हो सकती है, कोई आइडिया हो सकता है, जॉब हो सकती है, या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए थे, बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे थे और इस वीक कहीं आप let go करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए इन्हीं चीज़ों को लेकर सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन फोर ऑफ पेंटिकल्स के नीचे गैदरिंग टुगेदर का कार्ड कहता है कि आप कुछ बड़ा करना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को कंबाइन करके अपना डिज़ायर्ड गोल अचीव करना चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी इस वीक हो सकता है कि आप ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बातचीत कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई इवेंट आप ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं या फिर कोई इवेंट आप अटेंड कर रहे हैं जहाँ पे अगेन ज़्यादा लोगों से आपकी बातचीत हो रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of swords, एंड लिमिटेशन। और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं। कहीं आप बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं चीज़ों से, लोगों से, या फिर किसी स्पेसिफिक you know चीज़ से आप विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे आप बहुत एक्टिव थे या फिर पीछे किसी चीज़ को लेकर आपने बहुत मेहनत करी और इस वीक एक थकावट आप महसूस कर रहे हैं और इसीलिए आप आराम करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे फोर ऑफ सोर्ड्स के नीचे लिमिटेशन का कार्ड कहता है कि शायद जो भी आप चाह रहे हैं उसी से ही रिलेटेड कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं और इसीलिए कहीं बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि वो खुद को ही लिमिट कर रहे हैं। और देखिए इसके लिए भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे, लेकिन यहाँ पे लिमिटेशन का कार्ड कहता है कि एक डिसिप्लिन आप लाना चाह रहे हैं, कहीं बहुत ही सिस्टमैटिक, बहुत ही ऑर्गेनाइज तरीके से चलना चाह रहे हैं और इसीलिए थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी आप विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ा सा एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में भी आप रहते हुए दिख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी और ज़्यादा चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए थर्ड क्वार्टर मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एडजस्टमेंट्स आर रिक्वायर्ड। तो इस वीक देखिए थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेस, एडजस्टमेंट्स अगर आप करके चलेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेटर करेंगे। क्योंकि क्या होता है ना, एट टाइम्स हम बड़े रिजिड हो जाते हैं कि ये तो हम नहीं करेंगे या फिर ये तो हमें चाहिए ही है। नॉर्मली भी देखिए बहुत रिजिड हम होते हैं तो परेशानी ही लेकर आते हैं। हेल्दी एडजस्टमेंट्स, हेल्दी कॉम्प्रोमाइजेस हमेशा ही ठीक रहते हैं। अब आप बोल रहे होंगे या सोच रहे होंगे कि मैम हेल्दी क्यों कह रही हैं, हेल्दी एडजस्टमेंट्स क्या होते हैं? देखिए हेल्दी एडजस्टमेंट्स वो होते हैं जहाँ पे हम कॉम्प्रोमाइजेस तो कर रहे होते हैं लेकिन इन द प्रोसेस अपने आप को या फिर अपने सेल्फ को नहीं इग्नोर करते हैं। एक बैलेंस इन्हीं एडजस्टमेंट्स, इन्हीं कॉम्प्रोमाइजेस में हम मेंटेन करते हैं। क्योंकि देखिए मैंने आपको हमेशा कहा है कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तब वो हमें परेशान करती है। ऐसे ही जब हम ज़रूरत से ज़्यादा ही एडजस्टमेंट्स करने लगते हैं, अपने आप को भूल के सामने वाले को बहुत अटेंशन देने लगते हैं, तब कहीं हम परेशान होते हैं। तो फिर से देखिए एक बैलेंस तरीके से आप कॉम्प्रोमाइजेस, एडजस्टमेंट्स इस वीक ज़रूर करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मरकुरी प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the Empress reverse and the cauldron. और देखिए एम्प्रेस का कार्ड टैरो में कहीं कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, बहुत ही ब्यूटीफुल लाइफस्टाइल की बात करता है, एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट के मिलने की भी बात करता है। और इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके के इश्यूज़ रहते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये इश्यूज़ सबके लिए थोड़े-थोड़े डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही कंफर्टेबली आप you know अपना काम करना चाह रहे हैं और उतना कंफर्ट आपको नहीं मिल रहा है। और कुछ लोगों के लिए जनरली हो सकता है एक डिस्कम्फर्ट जो भी काम आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि स्टाइल में आप काम करना चाह रहे हैं, वो स्टाइल आप नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, कहीं आपको मिल रहा है, आप इंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, या फिर देखिए इसी से ही रिलेटेड कुछ डिलेज हो रही हैं, चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं। और देखिए जो भी सरफेस लेवल के लिए हो, डीपर लेवल के लिए कॉल्ड्रन का कार्ड कहता है कि बहुत ही विजडम, बहुत ही समझदारी के साथ आप हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। कैसे चीज़ों को आप कंटेन करें, कैसे चीज़ों को आप बेटर करें, उस पे ही आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। क्योंकि देखिए एम्प्रेस कहीं फीमेल एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करती है, तो कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई फीमेल मदरली फिगर हैं जिनसे किसी सपोर्ट, किसी हेल्प की आप उम्मीद कर रहे थे और उस तरीके का सपोर्ट, उस तरीके की हेल्प आपको इस वीक नहीं मिल पा रही है। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं जजमेंट एंड डिस्पर्जन। और ये कार्ड्स कहते हैं कि या तो कोई एंडिंग, कोई बिगनिंग हो रही है आपके पर्सनल फ्रंट में, या फिर किसी चीज़ को एंड करके कोई नई शुरुआत आप करना चाह रहे हैं। और फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई आदत हो सकती है, कुछ लोगों के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए सिंपली कोई फेज़ हो सकता है लाइफ का जो इस वीक किसी लेवल पे एंड हो रहा है।
और एक नई बिगनिंग अगेन या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस हो सकता है कि कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस आपको लेने हैं। और देखिए जब भी भी जजमेंट का कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि आप जितनी जल्दी से जल्दी हो सके इन डिसीजंस, इन चॉइसेस को लें, क्योंकि देखिए हमारी ज़िंदगी या फिर मैं कहूँगी हमारा फ्यूचर हमारे करंट में लिए हुए डिसीजंस और चॉइसेस का ही नतीजा है। और जब हम इन डिसीजंस, इन चॉइसेस को डिले करते हैं तब कहीं you know future में आने वाली चीज़ों को भी हम डिले करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और देखिए दूसरी बात, जजमेंट के नीचे डिस्पर्जन का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, डीपर लेवल पे उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी एक नेगेटिव एनर्जी आप महसूस कर रहे हैं। कहीं बहुत ज़्यादा आप you know चीज़ों के बीच में अपने आप को डिवाइडेड सा महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लिब्रास कि जितनी जल्दी हो सके इस नेगेटिव एनर्जी से आप you know अपने आप को बाहर निकालें। और इसके लिए देखिए बेस्ट होता है कि आप अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करें। जो भी नेगेटिव थॉट आता है आप उसको पॉजिटिव थॉट से रिप्लेस करें या फिर आप उसको क्वेश्चन करें। जी हाँ, जब हम अपने थॉट्स को क्वेश्चन करते हैं तब भी कहीं वो अपने आप ही गायब हो जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल देखिए, कोई चीज़ हम करना चाह रहे हैं और हमारे मन में थॉट आ रहा है कि हम नहीं कर पाएंगे, तो देखिए जाहिर सी बात है ये एक नेगेटिव एनर्जी क्रिएट करेगी। और जब इस थॉट को आप बार बार क्वेश्चन करते हैं कि क्या ये एब्सोल्युटली ट्रू है कि आप नहीं कर सकते हैं, क्या ये वाकई में सच है कि आप नहीं कर सकते हैं, देखिए इसी क्वेश्चन को आपने बार बार अपने इसी थॉट को पूछना है। और देखिए एंड में या तो आपको हल मिल जाएगा या फिर आपको ये एहसास होगा कि ये बहुत ही बेमानी सी चीज़ है, यानी कि ये सच नहीं है, ये सिर्फ आपके माइंड ने एक थॉट क्रिएट करा है और ख़ुद ब खुद वो गायब हो जाएगा, आप बेटर भी फील करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए म्यूटेबल मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है nothing is yet set in the stone. तो देखिए बहुत ही सिंपल सा मैसेज है, कुछ भी आप चाह रहे हैं और आपको मन ही मन लग रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है। जैसे कि देखिए यहाँ पे डिस्पर्जन के कार्ड में हमने देखा कि एक नेगेटिव एनर्जी है और ये कार्ड आपको कहता है कि सब चीज़ इम्पॉसिबल है, और अगर आप इम्पॉसिबल के वर्ड को भी ब्रेक करेंगे तो वो भी यही कहता है I am possible. तो जिस भी चीज़ को आप कंसीव कर पाएंगे और बिलीव कर पाएंगे उसी को ही आप अचीव भी करेंगे।
भले ही फिर वो नेगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो। यानी कि अगर आप नेगेटिव चीज़ के लिए सोच रहे हैं कि भाई ये तो आप पा ही नहीं सकते हैं, तो ऐसा ही होगा, उसी को ही आप अचीव करेंगे। और अगर आप पॉजिटिव चीज़ के लिए सोचेंगे कि भाई ये तो आप हंड्रेड परसेंट पा सकते हैं, चाहे जो भी हो, तो देखिए उसी को ही आप अचीव करेंगे। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of pentacles and duration. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि जहां एक तरफ अपने गोल, अपने मकसद को पाने के लिए unwavering will power, unwavering determination है, बहुत ही डीपली आप कमिटेड दिख रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि चाहे जो भी हो, जो आप चाहते हैं उसको तो आप अचीव करके रहेंगे ही रहेंगे। वहीं देखिए सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप पॉज लेके चीज़ों को बहुत ही तरीके से प्लान करना चाह रहे हैं, क्या आपको डायरेक्शन लेना चाहिए, कैसे आपको you know pursue करना चाहिए अपने गोल, अपने मकसद को। और देखिए इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस भी आपको लेने पड़ रहे हैं और उन्हीं के ही बारे में आप सोचते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि अगेन क्या डायरेक्शन आप लें, आप यू टर्न लें, आप राइट टर्न लें, आप लेफ़्ट टर्न लें, या फिर जो आप कर रहे हैं उसी डायरेक्शन में जाते रहें, उसके बारे में भी आप सोचते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे स्कॉर्पियोज मैं आपको यही कहूँगी, जब हम अपने गोल के लिए बहुत कमिटेड होते हैं, will power determination होती है, तो जो भी इश्यूज, चैलेंजेस अगर हों भी तो वो भी हमें अपने गोल, अपने मकसद को पाने से नहीं रोक पाते हैं। और आपके लिए भी कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the hierophant reverse and pushing upward. और ये कार्ड कहते हैं कि जहाँ you know specifically आपके पर्सनल फ्रंट में डीपर लेवल के लिए बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय रहती हुई दिख रही है, एक you know बहुत कॉन्फिडेंस भी आप चीज़ों को लेकर महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस हो रही है, जो भी आप पाना चाहते हैं उसी से रिलेटेड। वहीं सरफेस लेवल के लिए द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले भी हैं। और देखिए ये इश्यूज, ये मसले सबके लिए डिफर कर सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी आपके घर में बड़े हैं उनके साथ कुछ इश्यूज, मसले हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए रिलीजन, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड कुछ इश्यूज हो रहे हैं, यानी कि आप किसी स्पिरिचुअल प्लेस को विजिट करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई पूजा पाठ, सत्संग आप अपने घर में रखना चाह रहे हैं, नहीं रख पा रहे हैं, कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अटेंड करना चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, सबके लिए डिफरेंट इश्यूज़ और मसले रह सकते हैं, क्योंकि हेरोफेंट का कार्ड मैरिज की भी बात करता है, तो मैरिज से रिलेटेड भी कुछ इश्यूज़ कुछ लोग हो सकता है इस वीक फेस करें। और देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि पीछे या तो किसी चीज़ को लेकर आप बहुत फिक्सेटेड, बहुत रिजिड हो रहे थे और उन्हीं एनर्जी से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं, या फिर उसी चीज़ को लेकर बहुत ही आप फिक्सेटेड हो रहे हैं। मैं कह सकती हूँ कि और ज़्यादा ही इस वीक आप फिक्सेटेड या फिर रिजिड हो रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन taurus का कार्ड है और ये कार्ड कहता है your dreams need a practical plan. तो देखिए जो भी आप चाह रहे हैं, जो भी आपके ख्वाब हैं, अगर आप उनको रियलिटी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, उनको मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे इस कार्ड की गाइडेंस आपके लिए है कि आप बहुत ही प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक तरीके से प्लानिंग करें और अगर ऐसा आप करेंगे तो डेफिनेटली अपने ड्रीम्स को आप अचीव कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए capricorn साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of wands and the taming power of the great. और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी आप चाह रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है। किसी लेवल पे किसी तरीके का ऑपोजिशन रह सकता है, या मैं कह सकती हूँ कि कुछ चैलेंजेस, कुछ मसले, कुछ इश्यूज रह सकते हैं। और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सक्सेस की भी बात करते हैं। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि अगर आप will power, determination के साथ चीज़ों को डील करते हैं, आप किसी भी चीज़ से नहीं घबराते हैं, बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली हर चीज़ को अपफ्रंट होके डील करते हैं, तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा। डेफिनेटली जो भी आप पाना चाहते हैं वो आप अचीव भी कर पाएंगे। और देखिए बहुत सारे sagittarius मुझे ऐसी ही एनर्जीज़ में रहते हुए दिख रहे हैं जहाँ पे will power है, डिटर्मिनेशन है, बहुत ही करेजियसली चीज़ों को डील भी कर रहे हैं। और जो ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि अगेन जो आप पाना चाहते हैं उसी से ही related extra effort, extra initiative की ज़रूरत है। और अगर आप ये रख पाएंगे तो अपने मंजिल, अपने गोल को भी आप ज़रूर पा पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of pentacles reverse and the taming power of the small. और देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहीं रिजेक्शन की बात करता है, अकेलेपन की बात करता है, कहीं अगेन मैं कहूँगी कुछ मसले, कुछ इश्यूज, कुछ चैलेंजेस की बात करता है। और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली अगेन आपके पर्सनल फ्रंट में भी इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये चैलेंजेस, ये मसले सब के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेंगे। क्योंकि ये पेंटिकल्स का कार्ड है तो कुछ लोगों के लिए फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले फेस करने पड़ रहे हैं। और देखिए ये भी थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि आप कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं और आपको ऐसे लग रहा है कि भाई उतने पैसे आपके पास इस वीक नहीं हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, या फिर कोई स्पेसिफिक इंसान है, वो कहीं उतनी अटेंशन, उतनी लव, उतना केयर आपके लिए नहीं रख रहे हैं। और देखिए कहीं taming power of the small का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है आप कहीं अपना एफर्ट करना नहीं बंद कर रहे हैं। जैसे देखिए मकड़ी होती है ना, वो गिरती है और फिर तुरंत उठ के अपना काम शुरू करती है, वो फेलियर से नहीं घबराती है। और कुछ ऐसी ही आपकी भी एनर्जीज इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में भी रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पे भी मैं आपको यही कहूँगी कि जो लोग ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि आप गिव अप ना करें, जो भी हो आप अपनी कोशिश करते रहें और अगर आप ऐसा करेंगे तो ज़रूर जो चाहते हैं उसको अचीव भी कर पाएंगे। और वैसे भी देखिए ये वीकली रीडिंग है तो वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं और नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। तो इस वीक जो भी इश्यूज़ हैं आप बहुत ज़्यादा उन पे फोकस ना करें और उनको अपने माइंड में बहुत ही छोटा बनाएं, क्योंकि देखिए अगर आपने उनके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा, उन पे ज़्यादा नहीं फोकस किया, अपने माइंड में उनको छोटा बनाया, तो यकीन मानिए यही चीज़ें आपको बियॉन्ड द पॉइंट परेशान भी नहीं कर पाएंगी। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए फुल मून इन aquarius का कार्ड है और ये कार्ड कहता है show the world the real you. और देखिए यहाँ पे भी इस कार्ड का मैसेज सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। नटशेल में ये कार्ड कहता है जो भी आपका रियल सेल्फ है उसको आप लोगों से ना छुपाएं। और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगर आप रियलिटी में या फिर डीपर लेवल के लिए किसी के लिए गुस्सा महसूस कर रहे हैं तो उसको ज़रूर आप एक्सप्रेस करें, उसको आप ना छुपाएं। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर प्यार आप किसी के लिए महसूस कर रहे हैं उसको आप ना छुपाएं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई टैलेंट आपके अंदर है, कोई स्किल आपके अंदर है और किसी भी रीज़न की वजह से अगर आप उसको नहीं एक्सप्लोर कर रहे हैं, दुनिया को नहीं दिखा रहे हैं, तो इसको भी ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। तो फिर से देखिए नटशेल में अपने रियल सेल्फ को आप पूरी दुनिया को दिखाएं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups reverse and the joyous. और देखिए द जॉयस का कार्ड एक हैप्पीनेस, एक जॉय की बात करता है और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे कोई ऐसी बात हो रही है, कोई ऐसी चीज़ हो रही है जिसकी वजह से अगेन एक हैप्पीनेस, एक जॉय आप महसूस कर रहे हैं। बहुत ही फ्रेंडली एनवायरनमेंट आपके वर्क प्लेस का रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आपको अगर किसी भी सपोर्ट हेल्प की ज़रूरत है तो आपको आपके कोवर्कर्स, कोलीग से मिलता हुआ दिख रहा है, या फिर किसी कोवर्कर, किसी कोलीग को किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप भी देते हुए दिख रहे हैं। और बहुत इंटरैक्शंस, बहुत डिस्कशंस इन जनरल या फिर किसी स्पेसिफिक टॉपिक के लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे किंग ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन की बात करता है, लेकिन ये कार्ड रिवर्स है।
तो देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी चीज़ को लेकर एक हैप्पीनेस, जॉय आप महसूस कर रहे हैं, आप किसी खास इंसान को या फिर इन जनरल लोगों को नहीं ज़ाहिर होने देना चाह रहे हैं, या फिर देखिए एक हैप्पीनेस, एक जॉय है, लेकिन कोई चीज़ है जिसकी वजह से एक डिससेटिस्फेक्शन भी आप महसूस कर रहे हैं या फिर एक मिसिंग फीलिंग है। और कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि इतना ब्यूटीफुल एनवायरनमेंट होने के बावजूद भी एक स्पेसिफिक इंसान के साथ कुछ इश्यूज, कुछ मनमुटाव हो रहे हैं। तो देखिए, जनरल रीडिंग होती है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी कि बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज आपके वर्क प्लेस में रहती हुई दिख रही हैं। एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक कंटेंटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। जो भी काम आप कर रहे हैं आप उसको इंजॉय भी करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of pentacles and oppression. और देखिए, ये कार्ड कहीं किसी लेवल पे लो एनर्जी लेवल्स की बात करता है, कहीं किसी लेवल पे एक परेशानी भी रहने की बात करता है, एक रिस्ट्रिक्शंस, एक लिमिटेशंस अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए भी you know होने की बात करता है। और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से मन ही मन आप परेशान हो रहे हैं, खुल के चीज़ों को नहीं कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि ऑपरेशन के कार्ड के ऊपर टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई फैमिली गेट टुगेदर है, सेलिब्रेशन है, जिसमें कुछ इश्यूज हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं। कुछ लोगों को लिटरली ऐसा लग रहा है कि भाई आपके लव्ड वंस, आपकी फैमिली आपको वो लव, वो अटेंशन, वो केयर नहीं दे रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, फैमिली की इंटरफेरेंस की वजह से आप परेशान हो रहे हैं। और देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप एक लो फेज में हैं जहाँ पे मन ही मन एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं, और कहीं ऐसे ही फेज में फैमिली की तरफ से सपोर्टिव सी एनर्जीज हैं। तो देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं आप डीपर लेवल पे परेशान होते हुए दिख रहे हैं और कोई ना कोई कनेक्शन फैमिली का भी रहता हुआ दिख रहा है। अगेन, कुछ लोगों के लिए पॉजिटिव रह सकता है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव रह सकता है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्डिनल मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be bold and make the first move. तो देखिए, जो भी आप पाना चाहते हैं उसी के लिए थोड़ा सा करेजियसली, थोड़ा सा बोल्डली फर्स्ट स्टेप इस वीक लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए सबसे टफ ना फर्स्ट स्टेप ही होता है। जब हम फर्स्ट स्टेप ले लेते हैं ना तो आगे का रास्ता खुद ब खुद बन जाता है और हमें पता ही नहीं लगता कब हम अपनी मंजिल को भी पा लेते हैं। तो देखिए इस वीक की अगेन गाइडेंस को आप ज़रूर फॉलो करें और जो भी चीज़ आपको होल्ड बैक कर रही है, जो भी चीज़ आपको अगेन मैं कहूँगी रोक रही है आगे बढ़ने के लिए, एक पहला कदम लेने के लिए, उसको इस वीक आप ज़रूर ओवरकम करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of cups reverse and revolution. और देखिए रेवोल्यूशन का कार्ड सडन अनएक्सपेक्टेड चेंजेस की बात करता है और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे जो चेंजेस की आपने उम्मीद ही नहीं करी थी उस तरीके के चेंजेस हो रहे हैं और उसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक डिस्टर्बिंग सी एनर्जीज़ में आप रहते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक उथल पुथल भी महसूस कर रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि अगेन इसी वजह से या अदरवाइज़ भी या तो किसी खास कुलीग, किसी खास कोवर्कर के साथ कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं, किसी तरीके का डिस्टेंस आ रहा है, या फिर देखिए आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, या फिर ओवरऑल ही आपके वर्क प्लेस में जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनको लेकर कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं। अगर किसी कोवर्कर, किसी कुलीग को किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप इतने इंटरेस्टेड नहीं हो रहे हैं वो हेल्प देने के लिए, और वाइस वर्सा अगर आपको भी किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो आपके कुलीग से आपको मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं queen of swords and inner truth. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं, दोनों ही कार्ड्स एक क्लैरिटी लाने की बात करते हैं, कहीं सच से वाकिफ़ होने की बात करते हैं या फिर सच को और ज़्यादा जानने की बात करते हैं। तो पीछे देखिए किसी भी चीज़ को लेकर एक कन्फ्यूजन आप महसूस कर रहे थे, एक भ्रम में आप रह रहे थे, तो इस वीक वही कंफ्यूजन दूर हो रही है, वही भ्रम आपका टूट रहा है। और फिर से मैं कहूँगी कि सच को आप सच की तरह देख पा रहे हैं, या फिर देखिए पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत इमोशनल हो रहे थे, सेंटिमेंटल हो रहे थे और इसी वजह से कहीं आप हर्ट भी हो रहे थे, तो इस वीक आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। कुछ लोग लिटरली अपने आप को कह सकते हैं कि भाई बहुत हो गया इमोशनल होना, अब माइंड से चीज़ों को डील करना है, अब अगेन लॉजिकली ही हर चीज़ को डील करना है, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स देखने के बाद ही आगे बढ़ना है। एंड देखिए ओवरऑल पर्सनल फ्रंट के लिए अगर मैं देखूं तो इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स कहीं मिसिंग दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी लॉजिकली माइंड से आप हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन aquarius का कार्ड है और ये कार्ड कहता है bring love into the situation. तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स में हमने देखा कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। और स्पेसिफिकली देखिए पर्सनल फ्रंट में तो क्वीन ऑफ सोर्ड्स के हाथ में सोर्ड है, तो कहीं आप देखिए फिर से मैं कहूँगी आप फ्रंट हो रहे हैं या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में भी रिलेशनशिप्स में कुछ इश्यूज हो रहे हैं। और ये कार्ड कहता है कि जो भी हो रहा हो आपने अपनी तरफ से बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील करना है। आपने बिल्कुल भी किसी चीज़ को लेकर नाराज़ नहीं होना, गुस्सा नहीं होना है, इरिटेट नहीं होना, फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Pisces साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of swords reverse and peace. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्री एनर्जीज़ की बात करते हैं। जहाँ थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हर्ट एनर्जीज़ की बात करता है, किसी चीज़ को लेकर एक तकलीफ़ महसूस करने की बात करता है, वहीं पीस का कार्ड एक सुकून महसूस करने की बात करता है, एक you know peace maintain करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे सरफेस लेवल पे कोई ऐसी बात हो रही है, कोई ऐसी चीज़ हो रही है जिसकी वजह से अगेन एक हर्ट, एक तकलीफ़ आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है।
तो फिर से देखिए थ्री ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देखें तो कुछ you know hurt energies में इस वीक आप रह रहे हैं, जिसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हैं। कुछ लोगों के लिए कोई कोवर्कर, कोई कुलीग हो सकता है, कुछ लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिसकी वजह से अगेन एक हर्ट आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, कहीं डीपर लेवल के लिए पीस का कार्ड कहता है कि कैसे एक पीस आप मेंटेन करें, कैसे एक सुकून आप बरकरार करें, उस पर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। या मैं कह सकती हूँ कि इन्हीं एनर्जीज़ को जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है उसको आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं, कहीं इन्हीं चीज़ों से आप बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं हो रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं high priestess reverse and conflict. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में आप इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हैं, कहीं आप लोगों से, चीज़ों से, सिचुएशन से विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर एक सीक्रेसी भी आप मेंटेन करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, यानी कि जो भी आप महसूस कर रहे हैं या फिर जो भी आप कर रहे हैं आप लोगों के साथ इन जनरल नहीं शेयर करना चाह रहे हैं। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड कहता है कि एक दुविधा, एक उलझन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, कुछ के लिए एक्सटर्नल सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हो सकती हैं, कुछ के लिए लव्ड वंस, क्लोज वंस की कोई बात हो सकती है, कुछ के लिए देखिए अंदर ही अंदर किसी चीज़ को लेकर एक उलझन रह सकती है। और देखिए कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि किसी खास इंसान के साथ या फिर इन जनरल ही अपने क्लोज वंस के साथ आपके व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, एक आर्ग्यूमेंट सी रह रही है, एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज हैं। तो यहाँ पे Pisces मैं आपको यही कहूँगी कि देखिए हमारे लव्ड वंस के साथ हमारी कॉन्फ्लिक्ट तभी होती है जब हम अपने व्यू पॉइंट को लेकर बहुत रिजिड रहते हैं और हमें ऐसे लगता है कि हम हंड्रेड परसेंट सही हैं और सामने वाला हंड्रेड परसेंट रॉन्ग है, जो कि देखिए कभी होता नहीं है। ना तो हम हंड्रेड परसेंट हमेशा ही सही होते हैं और ना ही सामने वाला हंड्रेड परसेंट हमेशा ही सही होता है। और अगर इस चीज़ को हम समझ लें तो यकीन मानिए ये आर्ग्यूमेंट्स नहीं होंगे, यकीन मानिए हमारी हमारे लव्ड वंस के साथ बियॉन्ड द पॉइंट फाइट नहीं होगी, कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज नहीं होंगी। तो इस चीज़ का आप ख्याल ज़रूर रखें। अगर आपको लगे कि भाई लव्ड वंस के साथ कुछ इश्यूज हो रहे हैं ईगो की वजह से, ज़िद की वजह से, या फिर आप उनका व्यू पॉइंट नहीं समझ रहे हैं इसकी वजह से।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सुपर मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है इमोशंस आर रनिंग हाई। तो हो सकता है इस वीक आप चीज़ों को लेकर या फिर इन जनरल ही ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं और यहाँ पे ये कार्ड कह रहा है कि ऐसा आपने नहीं करना है, आपने अपने आप को इमोशनली बहुत स्ट्रांग बनाना है और अपनी इमोशंस को पॉजिटिव मैनर में आपने मैनेज करना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।